नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली दोपहर में एक बजे आप सभी की जो रीजनिंग की क्लास है वो चलती है। तो सभी लोग जो लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं फटाफट अटेंडेंस लगाते हैं एक एक लाइक करके। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक Instagram नहीं ज्वाइन किया है, Telegram नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपको वहाँ पर पीडीएफ बिल्कुल फ्री में देखने को मिल रहे हैं। और इसके अलावा दोस्तों डेली आपकी तीन क्लासेस अनअकैडमी मेरी चलती है, दो बजे चलती है, इसके अलावा साढ़े पाँच बजे चलती है और रात को आठ बजे सॉरी नौ बजे जो है मेरी क्लास, तीन क्लासें अनअकैडमी बिल्कुल फ्री चलती है। और तो आप लोग मेरी वहाँ भी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आपसे अगर इनवाइट कोड पूछता है तो आप लोग सिंपली इस कोड का यूज़ करना ना भूलें, जिससे आप लोग मेरी क्लासेस का फ़ायदा बिल्कुल फ्री में उठा सकें। और जो भी आपके वहाँ पर पेड बैचेज चल रहे हैं, U P P C, U P triple S C, इन सब पेड बैच में ज्वाइन करने के लिए आप लोग सिंपली इस कोड का यूज़ करिए DEARGURUJI, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट वहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। तो पहला क्वेश्चन देखिए आज का आप, आपके सामने ये रहा। इनमें से सबसे अलग संख्या को ढूंढना है, सबसे डिफरेंट बताइए कौन सा है। दो, नौ, अट्ठाईस, तिरसठ, एक सौ छब्बीस। सभी लोग यहाँ पर जो लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग प्रयास करिए। कॉपी कलम अगर साथ में रखें तो बहुत अच्छी बात है, जिससे आप लोग भी थोड़ा प्रयास करते हुए चलोगे। ठीक है भाई, जवाब देखिए यहाँ पर धीरे धीरे आना शुरू हो गया है। तो भाई दो है, फिर नौ है, फिर अट्ठाईस है, फिर तिरसठ है, फिर आपका यहाँ पर देखिए एक सौ छब्बीस दिया गया है। तो इन सब में देखा जाए तो आपका जो अलग है कौन सा हो जाएगा भाई, दो देखिए कैसे बना है। दो जो है देखिए दो एक का क्यूब प्लस एक से बन गया ना, और नौ की बात करते हैं तो दो का क्यूब प्लस एक से बन गया। भाई दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, एक नौ। अट्ठाईस की बात करते हैं तो तीन का क्यूब प्लस एक से बन गया है। इसी तरह अगर हम 126 की बात करते हैं तो 105 का क्यूब प्लस एक से बना है। लेकिन चौ तिरसठ की बात करें तो ये चार का क्यूब माइनस एक से बना है। तो सब में भाई सारे में प्लस एक था, तिरसठ में माइनस एक है, तो इसी वजह से ऑप्शन नंबर जो इसका सी है सिक्सटी थ्री, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिफरेंट यानी कि अलग हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो पूछा गया है यहाँ पर आपको मिसिंग नंबर यानी कि लुप्त संख्या जो है ज्ञात करना है। तो देखिए ध्यान से छः चार बावन तीन पाँच चौंतीस आठ क्वेश्चन मार्क सिक्सटी एट दिया गया है। तो इस मिसिंग नंबर पे जो है क्या आएगा, फटाफट यहाँ पर थोड़ा आप लोग भी प्रयास करते हुए चलिए और जवाब देते हुए चलिएगा। तो यहाँ पर अगर देखेंगे भाई छः है और चार है, यहाँ पर बावन आया। छः का वर्ग कितना होता है भाई आपका, छत्तीस होता है, और चार का वर्ग कितना होता है, सोलह होता है। छत्तीस और सोलह को ऐड करने पे कितना आएगा, बावन आएगा, जो कि यहाँ पर देखिए बावन आपका दिया गया है। ठीक है, इसी तरह थर्टी फोर में देखते हैं यही लॉजिक लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो तीन का वर्ग है प्लस पाँच का वर्ग है, तो तीन का वर्ग कितना होता है, नौ होता है, पाँच का वर्ग कितना होता है, पच्चीस होता है। इनको ऐड करेंगे देखिए चौंतीस आएगा, देखिए चौंतीस है यहाँ पर। तो यहाँ पे ये लॉजिक लग रहा है, वही सेम लॉजिक यहाँ भी लगेगा। आठ का वर्ग होगा प्लस जो भी आएगा यहाँ पर वही आना चाहिए। तो आठ का वर्ग कितना होता है, चौंसठ। तो चौंसठ में कितना ऐड करने पर भाई अड़सठ आता है, सभी को पता है चार ऐड करने पर। और चार किसका वर्ग होता है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर, चार जो आपका दो का वर्ग होता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो पूछा गया है दी गई श्रेणी का सातवां पद क्या होगा। देखिए भाई इसका सातवां पद बताना है। ये क्वेश्चन शायद कल वाले टेस्ट में भी सेम यही रिपीट हुआ था, बट थोड़ा सा यहाँ पर जो आपके डिजिट है वो आपके अलग है। जैसे दो, देखिए ऊपर तो आपका एक ही है, इसके बाद देखो दो के बाद दो और तीन पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन कितना है चौदह है। अब सातवां निकालना है ना, तो ये पहला दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा, पाँच तो हो गए, तो छठवां पद आएगा क्या भाई, चौदह और तीन सत्रह होता है, तो एक बटे सत्रह आ जाएगा, ये छठवां पद हो गया। और सातवां पद क्या हो जाएगा, सत्रह तीन बीस होता है, कितना होता है भाई बीस होता है, तो एक बटे बीस आना चाहिए। तो गलती से एक बटे सत्रह मत टिक कर देना, एक बटे बीस पर टिक करना है, क्योंकि हमसे सातवां पद पूछा गया है। तो बिल्कुल सही बात है, जितने लोग ऑप्शन नंबर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, वर्ष का संबंध अगर आपका शीत ऋतु से है तो बताइए सर किसका संबंध दुख या शोक से हो जाएगा। फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे भाई। देखिए वर्ष की अगर हम बात करते हैं तो वर्ष में आपका शीत ऋतु भी आता ही आता है। इसी तरह अगर हम बात करते हैं भाई भाग्य के बारे में, तो भाग्य की अगर हम बात करते हैं तो भाग्य में दुख और सुख सब कुछ आते रहते हैं। तो मेरे हिसाब से जो इसका सबसे जो उचित आंसर होगा वो आपका क्या होना चाहिए सर, भाग्य होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर पहले बताना है। अब दुर्घटना के अंतर्गत आपका जैसे वर्ष आपका पूरा वर्ष हो गया ना, वर्ष में शीत ऋतु जो है एक महीना है, इसी से मेरे हिसाब से भाग्य वाला जो आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 55 कह रहा है कि भाई पाँच का संबंध अगर आपका तेईस से है तो नौ का संबंध बताइए किससे हो जाएगा। फटाफट यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे सर। पाँच चौका कितना होता है भाई, पाँच गुणे चार बीस होता है, बीस में तीन ऐड कर देंगे कितना हो जाएगा आपका तेईस हो जाएगा। क्लियर है। उसी सेम चीज़ में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर नौ गुणे चार कितना होता है भाई, नौ गुणे चार छत्तीस होता है, छत्तीस में तीन ऐड कर देंगे तो कितना आना चाहिए, थर्टी नाइन आना चाहिए। थर्टी नाइन ऑप्शन में है, जी हाँ बिल्कुल है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई गर्ल का संबंध ब्यूटीफुल से है तो बॉय का संबंध किससे हो जाए। भाई लड़कियां जो हैं उनको सुंदर बोला जाता है, ब्यूटीफुल बोला जाता है, तो बॉय तो ब्यूटीफुल होते नहीं है, बॉय को हैंडसम बोला जाता है या स्मार्ट बोला जाता है। भाई हैंडसम और स्मार्ट में अगर देखा जाए तो जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो हैंडसम वाला होगा, क्योंकि यहाँ पर सुंदरता से जो है कंपेयर किया जा रहा है, स्मार्ट तो किसी भी तरीके की स्मार्टनेस हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो आपसे देखिए यहाँ पर पूछा गया है न्यायाधीश का संबंध अगर आपका न्याय से है तो सेंसर का संबंध बताइए किससे हो जाएगा। देखिए आपसे यहाँ पर पूछा गया है न्यायाधीश का संबंध अगर आपका किससे है, न्याय से है, तो सेंसर का संबंध जो है आपका किससे हो जाएगा। 57 नंबर क्वेश्चन है, जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो दोस्तों याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा नैतिकता से। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जितने लोग नैतिकता जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, Z X V T R P N L J J J H F बराबर अगला क्वेश्चन मार्क है, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क के प्लेस होते है क्या आ सकता है। फटाफट यहाँ पर आप लोग 58 का जो है जवाब देते हुए चलेंगे। तो 58 की अगर हम बात करते हैं भाई, जेड के बाद देखो एक्स आ रहा है, जेड के बाद क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है, यानी कि दो कम हुआ है। एक्स के बाद वी आ रहा है, दो कम हुआ है। वी के बाद टी आ रहा है, दो कम हो रहा है, सब में दो कम हो रहा है। देखिए टी के बाद R R P N L, सब में दो दो कम हो रहा है। एच के बाद एफ, एफ के बाद दो कम करेंगे, एफ का कोड क्या होता है, छः में से दो कम करेंगे चार आएगा। चार का कोड क्या होता है दोस्तों आपका, बिल्कुल सही बात है, डी होता है। तो जितने भी साथी यहाँ पर डी ऑप्शन जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है, तीन है, पंद्रह है, उनतालीस है, पचहत्तर है। तो अगला बताइए क्या हो जाएगा। चलिए प्रयास कीजिए और जवाब देते हुए सभी लोग चलेंगे। तीन, पंद्रह, उनतालीस, पचहत्तर, अगला जो नंबर है किसका आएगा। और जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया। तो भाई तीन है, पंद्रह है, उनतालीस है और पचहत्तर है। तो अगला मेरे देखिए तीन पच्चीस पंद्रह, तो ये गुणे पाँच हुआ, लेकिन पंद्रह तीन पैंतालीस ऐसा कुछ गुणे पचहत्तर होना चाहिए। तो यहाँ पर ऐसा पचहत्तर यहाँ पर आ रहा है। तो देखते हैं यहाँ पर क्या हो सकता है, समझेंगे। यहाँ पर तीन और पंद्रह में देखो अंतर कितने का है। तीन और पंद्रह में बारह तीन पंद्रह होता है ना। पंद्रह और उनतालीस में देखते हैं कितने का अंतर है। भाई पंद्रह उनतालीस में देखा जाए तो नौ में से पाँच या चार, यानी कि चौबीस का अंतर है, ठीक है। और उनतालीस और पचहत्तर में अगर देखा जाए तो पंद्रह में से नौ गया छः और चार में से छः से तीन गया तीन, यानी छत्तीस का। तो पहले बारह का अंतर आया, फिर चौबीस का अंतर आया, फिर आपका छत्तीस का अंतर आया। तो अगला आप सभी लोग लॉजिक लगा सकते हो कितने का अंतर आएगा भाई, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौका अड़तालीस का अंतर आना चाहिए। तो भाई फोर सेवेंटी फाइव और अड़तालीस को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, सेवेंटी फाइव को और फोर्टी एट को अगर हम लोग ऐड करते हैं तो हमारा सिंपल सा आंसर आ जाएगा आठ पाँच तेरह, यानी कि नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री आएगा ना, सात चार ग्यारह नहीं, वन ट्वेंटी थ्री आएगा, माफ़ कीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वन ट्वेंटी थ्री, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए भाई बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या बोला गया है कि एक तीन चार आठ पंद्रह सत्ताईस क्वेश्चन मार्क। तो आप सभी को बताना है इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे जो है क्या आ जाएगा। भाई देखिए एक है, तीन है, चार है, आठ है, पंद्रह है और सत्ताईस दिया गया, फिर क्वेश्चन मार्क आपका दिया गया है। तो यहाँ पर साठ नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, देखिए एक और तीन ऐड करो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। चार और तीन ऐड करेंगे सात आना चाहिए, बट यहाँ पर देखिए आठ आ रहा है। तो ये लॉजिक तो नहीं चल रहा है, बट यहाँ पर एक लॉजिक और चल सकता है। देखिए क्या चल सकता है, मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। एक और तीन करेंगे चार आ गया, एक तीन और चार ऐड करेंगे तो देखिए चार तीन सात एक आठ आएगा ना। अब एक तीन चार सात कितना हो, आठ हो गया, आठ आठ सोलह ऐड करेंगे तो यहाँ पर पंद्रह आ रहा है, तो यानी कि इस एक को छोड़ दिया गया, तो चार तीन सात आठ सात पंद्रह हो गया। तो मान लो अब इसको छोड़ दो तो प, और इसको छोड़ दो तो यहाँ पर पंद्रह आठ कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। ये लॉजिक यहाँ पे लग सकता है, बट यहाँ पर देखते हैं और क्या लॉजिक लग रहा है भाई। चलो चार आठ पंद्रह चार और आठ को और पंद्रह को ऐड किया, आठ चार कितना हो गया बारह, बारह पंद्रह सत्ताईस। जी हाँ, मतलब लास्ट के तीन तीन को लिया जा रहा है। फिर से समझ लो, जिसको नहीं समझ में एक बार फिर समझिए भाई। पहले चार देखेंगे तो इसके पीछे एक और तीन, पहले पीछे कुछ नहीं है तो एक और तीन को ऐड कर दिया, कितना आ गया, चार आ गया। अब तीन तीन को लेते चलो तो ए, तीन एक चार चार आठ आ गया। फिर फिर लास्ट के तीन को लो, आठ चार बारह तीन पंद्रह आ गया। फिर लास्ट के तीन को लो, पंद्रह आठ सत पंद्रह और आठ और चार पंद्रह बारह सत्ताईस हो गया। क्लियर है। इसी तरह फिर से लास्ट के तीन को लो, सत्ताईस पंद्रह और आठ, तो पंद्रह आठ सत्ताईस को ऐड करेंगे तो और सात चार ग्यारह हो गया है, सात पाँच बारह आठ बीस, यानी कि लगभग आपका फिफ्टी आ जाएगा। ठीक है, तो जितने लोग यहाँ पर पचास जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है सभी को? चलिए तीन तीन को यहाँ पर ऐड करना था। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपसे यहाँ पर, यदि किसी सांकेतिक भाषा में ट्रिपल को S Q H O O K D लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में डिस्पोज को कैसे लिखेंगे? चलिए भाई प्रयास करते हुए चलेंगे सभी लोग यहाँ पर। इसका जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा, इसके जस्ट बाद वाली क्लास जो है ज़रूर देखिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप लोग नहीं देखते हो वो भी आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। और काफ़ी लोग करंट अफेयर करंट अफेयर कर रहे थे तो उनके लिए भी क्लासेज जो आने वाली है। और हाँ, यूपी टेट की आप सभी को पता है, टेट की तैयारी अभी से मैंने स्टार्ट करवा दी है, तो टेट वाली क्लास जो है आप लोग अभी से लेना शुरू कर दो। वो भी अभी मैं इसलिए मैं अभी आपको हिंदी करवा रहा हूँ और ईवीएस इस समय अभी आपको करवा रहा हूँ। और हिंदी ईवीएस सिर्फ इसलिए मैं करवा रहा हूँ क्योंकि वो हिंदी ईवीएस आपके B.Ed एग्जाम में भी काम आएगा। तो यूपी टेट की अभी से क्लास लेते रहोगे तो आपके, आपको एक आइडिया लग जाएगा। टेट मतलब कोई भी स्टेट का टेट हो सबका सेम रहने वाला है। तो यहाँ पर देखेंगे तो यदि किसी सांकेतिक भाषा में ट्रिपल को ये लिखा जाता है तो उसी सांकेतिक भाषा में डिस्पोज को कैसे लिखेंगे। देखिए टी से यहाँ पर एस हुआ है यानी कि एक कम हुआ है, आर से देखिए क्यू हुआ यानी कि एक कम हुआ है, आई से एच हुआ है, एच आई होता है ना, ओ पी होता है, ओ पी होता है, सब में एक एक कम किया गया, तो यहाँ भी एक एक कम कर देते हैं। डी से एक कम, कम करेंगे सी हो जाएगा, आई से एक कम करेंगे तो एच आई होता है ना, एस से एक कम करेंगे तो आर एस होता है, तो सी एच आर। इसके बाद पी से एक कम कर देंगे तो ओ, ओ से एक कम कर देंगे एम एन हो जाएगा, एन ओ होता है ना, और एस से एक कम करेंगे तो क्या हो जाएगा सर, एस से एक कम करेंगे तो टी होता, sorry S T Q R S R हो जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर ई से एक कम करेंगे तो डी हो जाएगा, तो C H R O N R D, C H R O N R D किस में आ रहा है सर? बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पर सी में आ रहा है। तो जितने भी साथी ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, दो अंकों वाली एक किसी संख्या की पुनरावृत्ति करने से, जैसे सैंतीस सैंतीस या तिरसठ तिरसठ, बनी चार अंकों वाली संख्या सदैव विभाज्य किससे होगी? जैसे सैंतीस सैंतीस हो गया, तिरसठ तिरसठ हो गया, ये संख्याएं जो होती हैं हमेशा सिंपल से याद रखिएगा किससे विभाज्य होती हैं। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर लगाइएगा और जवाब आप लोग देते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर याद रखिएगा दो अंकों की अगर संख्या है तो एक सौ एक से, ठीक है। अगर मान लो तीन तीन का जोड़ा आ रहा है तो वन ट्रिपल ट्रिपल जीरो वन से हो जाएगा, डबल जीरो वन से हो जाएगा, एक हज़ार एक से हो जाएगा, ऐसे याद रखिएगा। तो यहाँ पर जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है भाई, समझ में आ गया? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता। मिस फॉर्च्यून दिया गया, देखिए एम आई एस फॉर्च्यून को कर, जो है नहीं, फोर्ट की अगर हम बात करते हैं देखो एफ ओ आर टी यहाँ पर बन सकता है। टर्न की बात करते हैं तो टी यू यहाँ पर है, आर यहाँ पर है, एन यहाँ पर बन जाएगा। सॉफ्ट की बात करते हैं देखिए एस ओ एफ, देखो S O F T soft भी बन जाएगा, रोम मतलब नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि यहाँ पर देखो रोम में आर ओ ए एम है, जबकि मिस फॉर्च्यून में कहीं भी ए का प्रयोग नहीं किया गया है, इसी वजह से। बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया रोम, ये आपका नहीं बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, नीचे दिए गए प्रतिक्रियाओं का अर्थपूर्ण क्रम निम्नलिखित में से कौन सा होगा? परमाणु युग, पाषाण युग, धात्विक युग, मिश्र धातु युग। तो यहाँ पर बताइए सर अर्थपूर्ण क्रम बताइए निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा। तो 64 की अगर हम बात करते हैं, ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है। ऑप्शन नंबर देखिए अर्थपूर्ण क्रम ना, तो सबसे पहले यहाँ पर अगर देखा जाए तो पाषाण युग है। सबसे पहले पाषाण यानी कि पत्थरों का काल आया था, पत्थर के बाद कुछ धातुएं प्राप्त हुई थी, तो पहले पाषाण युग फिर धात्विक युग, धातु से मिश्र धातु बने थे और अभी परमाणु युग चल रहा है। तो यहाँ पर देखा जाए तो तीन दो चार एक, तीन दो चार एक ऑप्शन नंबर किस में आ रहा है सर? बी में आ रहा है, ठीक है। सो सिंपल सा लॉजिक लगाना था, तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। एक खेल प्रतियोगिता में एक खिलाड़ी का स्थान ऊपर से आठवां तथा नीचे से चौरासीवां है, कुल प्रतियोगी प्रतियोगियों की संख्या जो है कितनी थी? फटाफट 65 का जो है जवाब देते हुए चलेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो सकता है? तो यहाँ पर देखेंगे ध्यान से, एक खेल प्रतियोगिता में एक खिलाड़ी का स्थान ऊपर से आठवां है, नीचे से चौरासीवां है। मैंने आपको बताया अगर किसी का स्थान ऊपर से और नीचे से आपको पता हो तो सिंपल सा क्या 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 करना है, उनको ऐड कर लेना है, ऊपर से और नीचे से ऐड करो और माइनस क्या कर देना, एक कर देना है, बस यही आपको लॉजिक है किसी भी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका, इसको ऐड करिए, चौरासी और आठ का ऐड करेंगे बानवे होगा, और बानवे में से एक घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, इक्यानवे आ जाएगा। तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सर 91, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए साथियों आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो आपसे पूछा गया है कौन सा आरेख राजनीतिज्ञ, कवि और महिलाओं के बीच संबंध का सही निरूपित निरूपण करता है। देखिए राजनीतिज्ञ है, कवि है और महिला है। तो आप सभी को पता है कि जो राजनीतिज्ञ हैं वो आ, क्या बोलते हैं, जो महिलाएं हैं वो दोनों हो सकती हैं, राजनीतिज्ञ भी हो सकती हैं, कवि। तो यहाँ पर देखा जाए तो मेरे हिसाब से कौन सा आंसर करेक्ट होना चाहिए, ध्यान से देखिएगा, आपका ये सबसे शुद्ध लॉजिक ये बन जाएगा, ठीक है। राजनीतिज्ञ, कवि, महिलाएं, कोई भी कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर अगर कोई भी कुछ भी हो सकता है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए वाला है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि भाई प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। थोड़ा सा ब्लर है बट I hope दिख रहा होगा आप सभी को। प्रश्नवाचक जो चिन्ह है यहाँ पर, ये देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह है, इसके स्थान पे आपको बताना है कौन सी संख्या आ सकती है। ध्यान से देखिएगा क्या आ सकता है। एक सौ बीस, सैंतालीस, तिहत्तर, ठीक है, एक सौ बीस है, सैंतालीस है, तिहत्तर, अड़तीस, बाईस आपका सोलह है, अट्ठावन क्वेश्चन मार्क आपका यहाँ पर उनतीस दिया गया है। तो ध्यान से देखेंगे यहाँ पर क्या हो सकता है मेरे हिसाब से। देखिए यहाँ पर सैंतालीस है, और तिहत्तर है, इन दोनों को अगर ऐड करके देखिए सात चार ग्यारह सात तीन दस यानी कि एक सौ बीस आ रहा है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। उसी तरह यहाँ पर देखिए बाईस और सोलह को ऐड करेंगे तो छः दो आठ यानी कि थर्टी एट आ जाएगा, यानी कि इन दोनों को ऐड करने पर ये तीसरा नंबर आ रहा है। तो उनतीस में कितना ऐड करें कि भाई अट्ठावन आ जाए, तो भाई उनतीस में उनतीस ही ऐड करने पर, उनतीस में उनतीस ऐड करो देखो अट्ठावन ही तो आएगा ना। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन ही होगा। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, चार संख्याएं दी गई हैं एक चार सात तथा ग्यारह में, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जोड़ दी जाए कि ये समानुपाती हो जाए। देखो इस तरह से इस तरह क्वेश्चन को आप चारों ऑप्शन देख करके ही लगा सकते हो या एक्स एक्स मान के लगा सकते हो, तो कुछ भी लगा सकते हो। तो अगर हम लोग पहले ऑप्शन से निकालते हैं, जैसे मान लेते हैं यहाँ पर हम लोग option number D A B C लेते हैं, बट यहाँ पर ती, तीनों ऑप्शन चेक करना पड़ेगा। तो मैं आपको सिंपल सजेस्ट करूँ, जब आपको लगे कि आपको तीनों चारों ऑप्शन चेक करना पड़ सकता है तो आप सिंपली क्या, और उसमें एक ऑप्शन दे दिया गया इनमें से कोई नहीं, तो आप सिंपली क्या करिए, आप लोग मान करके लगाइए। जैसे यहाँ पर चार संख्या एक दो तीन चार, तो एक प्लस एक्स करो, समानुपात का मतलब क्या होता है, दूसरी संख्या क्या चार प्लस एक्स करो, ठीक है, ये करो बराबर सात प्लस एक्स करो तीसरी संख्या, और डिवाइड बाई चौथी संख्या ग्यारह प्लस एक्स करो, और यहाँ से एक्स का मान निकाल लो, ठीक है। सिंपली यहाँ यहाँ से आपको क्या करना है, एक्स का मान निकालना है। तो ग्यारह गुणे एक्स इसका गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए ग्यारह प्लस कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा भाई, ग्यारह से गुणा किया हमने, सॉरी ग्यारह से एक, एक ग्यारह गुणा किया एक में इतना आ गया, एक्स गुणा एक्स में किया तो कितना एक्स स्क्वायर आ गया। अब एक का गुणा यहाँ पर कर लेते हैं, ग्यारह का नाम ग्यारह प्लस ग्यारह एक्स प्लस एक्स प्लस यहाँ पर क्या बच जाएगा, यह सब कुछ हो गया, गलती जल्दी जल्दी मैंने उल्टा इधर गुणा कर दिया, एक बार फिर से मैं गुणा कर देता हूँ, खुद ही कंफ्यूज हो गया, कोई बात नहीं। देखिए एक का गुणा पहले सब में करो तो ग्यारह प्लस एक्स हो जाएगा, और प्लस एक्स गुणा करो तो एक्स का गुणा करेंगे ग्यारह एक्स हो जाएगा, और प्लस हो जाएगा कितना आपका एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह इनका गुणा करो, सात गुणा कर लो भाई, सात चौका अट्ठाईस और प्लस सात एक्स हो जाएगा, फिर एक्स गुणा करो सब में तो चार एक्स हो जाएगा, चार एक्स और प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और देखो दोनों पक्षों से एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया, ठीक है। सात और चार कितना होता है ग्यारह एक्स, ग्यारह एक्स ग्यारह एक्स कट गया, तो यहाँ पर क्या बचा देखो एक्स प्लस ग्यारह बचा, एक्स प्लस ग्यारह बचा बराबर कितना बचा आपका अट्ठाईस बचा है। तो एक्स का मान देखिए कितना आ जाएगा अट्ठाईस माइनस ग्यारह आ जाएगा। इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा आठ में से एक गया सात, दो में से एक एक, यानी कि सत्रह आना चाहिए। देखिए अगर आप लोग तीनों ऑप्शन चेक करते कोई भी समानुपात आपको नहीं देता, और ऑप्शन नंबर कौन सा सही होता है भाई डी वाला सही होता है, इनमें से कोई नहीं। सत्रह आंसर किसी में आ रहा नहीं आ रहा है ना, तो ये इसलिए मैंने बोला ना जब भी इस तरह से आपको लगे कि भैया आपको चेक करना पड़ ही सकता है, और यहाँ पर एक ऑलरेडी एक ऑप्शन कुछ अलग ही दे दिया है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपको क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि भाई चार संख्या सॉरी निम्नलिखित बेमेल में से बेमेल जोड़ा चुनना है आप सभी को। बेमेल जोड़ा देखिए यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, देखिए चार और बयालीस की बात करते हैं तो चार और बयालीस में कोई संबंध दिख रहा है भाई, दो से कट जाएंगे बट चार से नहीं कटेगा, दो बत्तीस कट जाएगा, पाँच पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, दो सौ नहीं बत्तीस हो जाएगा, छः चौक छत्तीस हो जाएगा। लेकिन चार बयालीस की अगर हम बात करते हैं तो क्या एक दूसरे से एक कट रहे हैं, यानी कि यहाँ पर पहली संख्या जो है अंतिम संख्या तो नहीं कट रही है, इस वजह से ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो आपका यहाँ पर बेमेल हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी लोग यहाँ पर बी इसलिए जवाब दे रहे हैं क्योंकि वो वर्ग है, बट वर्ग के वर्ग से पहले वो क्या है, विभाजक है, इससे छः से पूरा पूरा कट जा रहा है, दो से पूरा पूरा कट जाए, पाँच से पूरा पूरा कट जा रहा है, बट क्या चार से पूरा पूरा बयालीस कटेगा? नहीं कटेगा। इस वजह से यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो करेक्ट होगा। क्लियर है भाई। अगला क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, यदि प्लस का अर्थ, देखिए डेली आपको इस तरह के क्वेश्चन मिलता ही मिलता है, और सिंपली यहाँ पर देखते हैं कैसे सॉल्व करना है भाई। बीस है भागे चालीस है माइनस चार गुणे पाँच प्लस छः है, तो पहले जो है उसको फटाफट चेंज कर लो। बीस भाग का अर्थ प्लस है तो प्लस चालीस हो जाएगा, माइनस का अर्थ देखिए आपका यहाँ पर क्या है भाई, माइनस का अर्थ भाग है तो भागे कितना हो जाएगा चार, फिर माइनस पाँच गुणे छः, सही किया ना भाई, गुणे का माइनस प्लस का गुणा। तो यहाँ पर देखिए पहले भाग करते हैं तो चालीस भाग के चार कितना हो जाएगा, चार धाम में चालीस, माइनस पाँच छः का कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और यहाँ पर क्या बचा है, बीस बचा है, तो बीस और दस तीस, तीस में से तीस घटा दो कितना आ जाएगा सर आपका जीरो, कितना आएगा भाई जीरो बटा सन्नाटा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर बी वाला जो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। तो जितने भी साथियों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, पाँच, यदि पांच व्यक्ति पांच कुर्सियां पाँच घंटे में बुनते हैं तब एक व्यक्ति एक कुर्सी को कितने घंटे में बुनेगा। तो याद रखिए पांच व्यक्ति पांच कुर्सियां, तो व्यक्ति हो गया या और कुर्सियां हो गया, तो हमेशा याद रखिएगा जो जितने भी काम वाली ऊपर चीज़ है जो समय आता है वो नीचे हो जाता है। समय कितना है, पाँच घंटे में बुनते हैं, तो एक व्यक्ति एक कुर्सी एक्स घंटे मान लीजिए बुनता है, तो यहाँ पर देखिए एक पाँच से एक पाँच कट गया, एक्स का मान कितना आ जाएगा, यहाँ पे एक गुणे एक बचा है तो एक्स का मान कितना आ जाएगा सर आपका, एक्स इधर गया पाँच एक्स, मैंने थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक कर दिया क्या, पाँच घंटा आना चाहिए मेरे हिसाब से, कहाँ पे मिस्टेक हो रहा है, चलिए। अच्छा यहाँ पर पूछा गया कि एक व्यक्ति एक कुर्सी को कितने घंटे में बुनेगा, ये मेरे से मिस्टेक हो गया, एक बार इसको करेक्ट कर लीजिए। फॉर्मूला क्या होता है मैं फिर फिर से बता देता हूँ, एम डी एच, मसाला वाला एम डी एच नहीं है, फॉर्मूला होता है एम डी एच, यानी कि अगर व्यक्तियों की संख्या दी गई है और दिन की संख्या दी गई है, घंटे की संख्या दी गई है, और नीचे होता है डब्लू, ठीक है, तो M one D one H one बटे डब्लू वन बराबर M two D two H two divide by W two. तो यहाँ पर ये एक फॉर्मूला लगता है। तो यहाँ पर पांच व्यक्ति पाँच घंटे में पाँच कुर्सियाँ बुनते हैं, तो एक व्यक्ति एक्स घंटे में एक कुर्सी बुनेंगे। तो यहाँ से अब देखिए एक्स का मान कितना आ जाएगा, पाँच घंटा आएगा। मैंने वहाँ एक्स जो है नीचे रख दिया था, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर सी जवाब दिया है पाँच घंटा, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है सभी को? नहीं क्लियर होना चाहिए बस आपको। अगला क्वेश्चन देखो आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, एक से सौ के बीच में कितनी ऐसी संख्या है जो आठ से विभाजित होती हैं तथा उन संख्याओं में एक अंक आठ हो, उन संख्याओं में एक अंक आठ भी हो। तो भाई एक से लेकर सौ तक, तो एक जो आठ से विभाजित होने संख्या एक तो आठ हो गया, ठीक है, कह रहा आठ से विभाजित होती हैं उन संख्याओं में एक अंक जो है आपका आठ हो। इसके अलावा क्या हो सकता है भाई, आठ से विभाजित होने वाली अभी संख्या और क्या हो सकती है भाई, सोलह हो सकता है क्योंकि सौ के बीच बोला गया ना, तो आठ दूनी सोलह। अच्छा उसमें से एक अंक भी आपका आठ होना चाहिए, तो सोलह तो होगा नहीं, चौबीस भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें कोई भी अंक देखो सोलह और चौबीस में कोई अंक आठ है नहीं है ना, आठ चौका बत्तीस भी नहीं होगा, कोई अंक आठ नहीं है। आठ छक्का अड़तालीस हो सकता है, आठ छक्का अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन नहीं होगा, आठ अठाई चौंसठ नहीं होगा, आठ नौ बहत्तर नहीं होगा, आठ दामा अस्सी हो जाएगा क्योंकि अस्सी में भी देखो एक अंक आठ है, और इसके अलावा आठ ग्रहिम अट्ठासी हो सकता है बस। यानी कि एक दो तीन और चार, क्वेश्चन समझने का फेर था यहाँ पर भाई। चार अंक ऐसे हैं जिनके जो आठ से विभाजित हैं उनमें एक अंक जो है आपका आठ भी है। ये यहाँ पर लॉजिक लग रहा था। जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर ए जवाब दिया है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आपसे यहाँ पर क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा कि एक परीक्षा में तीन पेपर में किसी परीक्षार्थी को पास होने के लिए कुल पैंतीस परसेंट अंक प्राप्त करना होता है। एक पेपर में एक सौ पचास में से बासठ अंक तथा दूसरे में एक सौ पचास में से पैंतीस अंक मिलने पर तीसरे पेपर में पास होने के लिए कितना नंबर चाहिए। तो एक चीज़ समझो, मैं सिंपल से बता रहा हूँ। टोटल कितना पेपर है, एक पेपर 150 का है, दूसरा पेपर 150 है, तीसरा पेपर 180 का है। तो तीनों पेपर कितने नंबर के हो गए भाई, 150, 150 हो गया 300, 300 और 180 जोड़ेंगे तो 480। बस यही लॉजिक समझो, समझ में आ जाएगा। 480 नंबर का पेपर है, हमें पास होने के लिए 35% चाहिए, यानी कि इसका 35% निकाल लो। यानी कि 480 नंबर में अगर इसका 35% निकालेंगे तो देखिए एक जीरो एक जीरो कट गया, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूना दस, दो से काटेंगे चौबीस बार जाएगा, और चौबीस गुणे सात कर लेंगे, सात चौका अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, चौदह दो सोलह, यानी कि एक सौ अड़सठ नंबर हमें चाहिए। भाई 480 में एक सौ अड़सठ नंबर अगर हमको मिल जाता है तो हम क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। उसको कितना नंबर मिल चुका बस ये देखो, उसको एक पेपर में बासठ नंबर मिला है, देखो मैं यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ, एक पेपर में बासठ मिला है, एक में पैंतीस नंबर मिल चुका है। तो तीसरे में कितना और चाहिए, तो बासठ और पैंतीस को ऐड करो, बासठ और पैंतीस को ऐड करते हैं तो कितना आ जाएगा, पाँच दो सात, छः तीन नौ, यानी कि सत्तानवे नंबर उसको अभी और मिल चुका है। अब वो कितना और नंबर पाए कि पास हो जाए, तो एक सौ अड़सठ तक पहुंचने के लिए कितना नंबर और पाना पड़ेगा, तो एक सौ अड़सठ में से हम लोग इस सत्तानवे को घटा देते हैं, तो अट्ठारह में से सात गया, यहाँ पर देखा है तो आठ में सात गया एक हो जाएगा, और सोलह में से नौ गया आपका कितना हो जाएगा सर, सात हो जाएगा। तो इकहत्तर नंबर अगर आपका वो और पा जाता है तो क्या हो जाएगा भाई, पास हो जाएगा। ठीक है भैया, समझ में आ गया। बिल्कुल सिंपल लॉजिक से मैंने आपको समझाने का प्रयास किया, जो सबसे शॉर्टेस्ट भी हो सकता है इस क्वेश्चन को लगाने का, वो मैंने आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया। तो जितने लोगों ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जवाब दिया है।
वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि सात चौदह अट्ठाईस डॉट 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 की श्रृंखला में दसवां पद कौन सा होगा। तो सात दूनी चौदह दूनी अट्ठाईस, दसवां पद पूछा गया है ना, तो सात गुणे दस, दसवां पद तो, सॉरी ऐसा सात दूनी चौदह दूनी अट्ठाईस, ऐसे दूना छप्पन, ऐसे चलता रहेगा ना। तो यहाँ पर अगर दसवां पद निकालना है तो आसान तरीका क्या हो सकता है, देखो ये आपका एक गुणोत्तर श्रेणी में चल रहा है, ठीक है। गुणोत्तर श्रेणी में चलने का मतलब क्या होता है, सिंपल सा एक फॉर्मूला याद रखिएगा, ए आर की पावर एन माइनस वन। आप कहोगे ये क्या है, ए मतलब पहला पद, पहला पद कितना आपका सात है। आर क्या होता है, इनके बीच में कितने का गुणांक है, देखिए गुणे दो का है ना, चार दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, गुणे दो का गुणांक है ना, तो गुणे दो कर देंगे। एन क्या होता है भाई, एन आपका दस होता है, यानी कि दस माइनस एक हो जाएगा। आंसर कितना आएगा भाई, सात गुणे दो की पावर दस में से एक गया कितना हो गया नौ, और दो की पावर नौ का मतलब क्या होता है भाई, दो को नौ बार गुणा करो, यानी कि दो गुणे दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन। देखिए कितनी बार हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ एक बार और कर दो तो इनको गुणा कर लो, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूना चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन दूना कितना होता है पाँच सौ बारह, यानी कि पाँच सौ बारह गुणे कितना करना पड़ेगा, सात करना पड़ेगा। आपका आंसर जो आपके पास होगा सात दूनी चौदह, सात एक नम सात एक आठ, सात पचे पैंतीस, पैंतीस हो जाएगा। तो पैंतीस सौ चौरासी, क्या बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ा आपको, बस ये फॉर्मूला आपको याद रखना था। ऑप्शन नंबर जो इसका सी है पैंतीस सौ चौरासी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, एक घन में सदैव होते हैं, सेवेंटी सिक्स का यहाँ पर जवाब देते हुए चलेंगे सर। एक घन में सदैव कितने किनारे होते हैं, बारह, दस या चार या छः। चार फलक तो नहीं होते, छः फलक होते हैं घन में। यहाँ पर पूछा गया कितने किनारे होते हैं, तो दोस्तों याद रखिएगा एक जो घन होता है उसमें टोटल आपके बारह किनारे होते हैं, ठीक है भाई। एक जो आपका घन होता है उसमें टोटल सदैव बारह किनारे होते हैं। जैसे आपका ये घन है, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये होता है आपका घन, वैसे घनाभ जैसा थोड़ा बन रहा है बट कोई बात नहीं, लगभग वही होता है। ये आपका एक घन है, तो किनारे देखिए आपके कितने होते हैं इसमें, यहाँ पर ध्यान से देखेंगे आपके बारह किनारे होते हैं, ठीक है भाई। कितने किनारे होते हैं भाई आपके, ऐसे ऐसे देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आपके टोटल गिनेंगे तो आपके बारह यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं भाई बारह किनारे, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट रहेंगे। देखिए यहाँ पर ऐसे गिनेंगे ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, ए बी से छोटा है लेकिन ई से ज़्यादा लंबा है। तो भाई ए जो है बी से छोटा है। अब एक काम करते हैं ना, इसको आसानी से मतलब लगाने के लिए ऊपर नीचे बनाते हैं, तो जो छोटा उसको नीचे रखते हैं, जो बड़ा उसको ऊपर रखते हैं। तो ए किससे छोटा भाई, बी से छोटा है लेकिन ई से ज़्यादा लंबा है। ए जो है बी से छोटा है लेकिन ई से बड़ा है।
चलो भाई मान लेते हैं ई से ज़्यादा लंबा है, सी सबसे लंबा है, सी जो है सबसे लंबा है, डी ए से थोड़ा छोटा है, तो डी जो है ए से थोड़ा छोटा है, तो यहाँ पर थोड़ा छोटा है, यहाँ पर ई डी और ई देखो ए से छोटे में डी और ई दोनों आ रहे हैं, ठीक है, डी और ई दोनों आ रहे हैं, तो सबसे छोटा कौन है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर देखो यहाँ पर थोड़ा शब्द का यूज किया गया, यहाँ पर ज़्यादा शब्द का यूज किया गया है ई से, लेकिन ए जो है बी से छोटा है लेकिन ई से ज़्यादा लंबा है, तो ई सबसे छोटा होगा, ठीक है, मेरे हिसाब से, क्योंकि ई सबसे नीचे आ रहा है तो वो सबसे ज़्यादा छोटा है, तो यहाँ पर मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, और सबसे बड़ा कौन होगा भाई, सी हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा का यूज किया था इस वजह से यहाँ पर क्लियर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, और इसके बाद नीचे देख सकते हैं नेक्स्ट वीडियो का लिंक दिया गया है, तो आप लोग फटाफट उस क्लास को आकर देखना जरूर, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। एक निश्चित कोड में बैड एंड गुड को 325 लिखा जाता है, टू एंड नन को चार सौ बासठ लिखा जाता है, और दैट is bad को एक सौ उनसठ लिखा जाता है। तो गुड को कैसे लिखेंगे, देखो गुड कहाँ पर है, गुड यहाँ पर है, और कहीं गुड है नहीं गुड है, तो गुड के साथ क्या है बैड और एंड है, तो देखो इसमें एंड यहाँ पर कट रहा है, एंड यहाँ पर कट रहा है, जो कट रहा है उसको काटो, क्योंकि गुड को छोड़ बचाना है और एंड और बैड को काटना है, तो एंड और एंड काटेंगे तो और कौन कटेगा, देखो 325 और चार सौ बासठ में क्या कॉमन है, दो और दो कॉमन था, दो और दो कट गया। अब देखो दैट is bad में देखो बैड कॉमन और यहाँ पर बैड कॉमन, तो यहाँ पर एक सौ उनसठ में और यहाँ पर 325 में क्या कॉमन है, पाँच और पाँच कट गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा, गुड बचा, यहाँ पर क्या बचा, तीन बचा, तो गुड का मतलब क्या हो जाएगा सर आपका, तीन हो जाएगा। बहुत आसान लॉजिक था यहाँ पर, बिना कुछ लिखे बिना कुछ किए आपका जो आंसर आपके सामने है, तो तीन यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है। अब देखो म्यूचुअल, एम यू टी हो गया, उसके बाद एक यू और चाहिए जो कि इसमें नहीं है, तो आपका ये तो नहीं बन सकता है। एप्लीकेशन की अगर हम बात करते हैं तो एप्लीकेशन में देखा है तो ए डबल पी हो गया, जबकि यहाँ पर डबल पी नहीं है तो ये भी नहीं बन सकता है। लिमिटेशंस की अगर हम बात करते हैं L I L I M I T A T I O N, तो लिमिटेशंस बन जाए क्योंकि यहाँ देखो एल आई है, फिर एम है, फिर एक आई चाहिए और चाहिए, यहाँ पर एक और आई है, उसके बाद यहाँ पर टी आई ओ एन, तो देखो T I O N last में यहाँ पर देखिए है ही, इसके बाद एल आई यहाँ पर हो गया, उसके बाद एम यहाँ पर हो गया, आई यहाँ पर, एक, एक आई यहाँ पर भी है ना, और ए की अगर हम बात करते हैं ए यहाँ पर, तो लिमिटेशंस आपका बन जाएगा। नोटन, नोशन, नोटन क्यों, नोशन क्यों नहीं बनेगा, यहाँ पर दो बार ओ है जबकि ओ यहाँ पर दो बार नहीं है, तो इसलिए ए भी नहीं बनेगा। ऑप्शन नंबर जो इसका बी वाला है यहाँ पर ये बन जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर चुनना है। फटाफट यहाँ पर आप लोग विषम अक्षर चुनिए और यहाँ पर एक चीज़ करिएगा, नीचे नेक्स्ट वीडियो का लिंक दिख रहा है ना, ये क्लास अभी ख़त्म हो रही है और उस वीडियो पर क्लिक करके अगली क्लास में फटाफट आप लोग आ जाइए क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है क्लास होने वाली है। तो भाई नीचे दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर चुनना था, तो इसका कोड लिख लो छः एक चौदह और एक्स का मतलब क्या होता है डब्ल्यू एक्स, यानी कि चौबीस होता है। तो यहाँ पर बताइए सर डिफरेंट कौन सा है, फटाफट यहाँ पर बताते हुए चलेंगे, चारों ऑप्शन के मैंने वहाँ पर लिख दिए हैं कोड। और कोड के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर कोड से तो कुछ लॉजिक नहीं लग रहा है, कोड हटाओ यार, यहाँ सिंपल सा लॉजिक क्या है, ए आपका क्या है, एक स्वर है, ए क्या आपका एक स्वर है, वॉवेल है, और सारे के सारे क्या दिए गए, व्यंजन दिए गए हैं, बिल्कुल सही बात है। तो इस लॉजिक से ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी क्या करना है भाई, कहीं नहीं जाना है, अगली क्लास में फटाफट आना है यार। आधे आधे घंटे की पंद्रह पंद्रह मिनट की क्लास होती है, उसमें भी आप लोग बोर हो जाते हो, फटाक से अगली क्लास में आओ। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।